ये कहानी अलादिन नाम के एक राजा की उपर आधारित है जो दिमाग से पूरी तरह पैदल होता है अब पूरी तरह बेवकूफ होने की वज़े से वो उपने देश में क्या क्या करना में करता है ये हम आज की इस एक्स्प्लेनेशन में देखने वाले हैं आज मैं जिस फिल्म को एक्स्प्लेन करने वाला हूँ उसका नामे दा डिक्टेटर और ये फिल्म दोजर बारा में रिलीज हुई थी मूवी की शुरुगात में हमें कालपनिक देश वाडिया दिखाया जाता है वाडिया में एक बच्चे का जनम होता है जिसका नम अलादिन रखा जाता है अलादिन के जनम के बाद से ही उसकी मा को मार दिया जाता है और इसके कोश सालो बादी उसके बाप की भी हत्या कर दी जाती है और अब सिर्फ 7 साल की उम्र में अलादिन वाडिया का राजा बन जाता है इसके बाद सीन यहीं कट होता है और हम कुछ सल बात का सीन देखता है जहां अलादिन अब बड़ा हो चुका है अलादिन अपने बाप की तरह ही संकी और पागल है और उसके मन में जो आता है वो वही करता है वो अपने देश में उलम्पिक गेम्स रखवाता है जिसमें वो खुद भी हिस्सा लेता है फिर गेम के दोरान अगर कोई उससे आगे निकल जाता है तो अलादिन उसे गोली मार देता है और खुद वो गेम जीत जाता है और इसी तरह वो उLEMPİक में 14 गोल्ड मैडल जीत जाता है इसके बाद अलादिन अपने महल के बाहर आता है और अपनी प्रजा को बोलता है कि जल्दी ही पूरी दुनिया हमारे आगे घुटने टेकेगी हम जल्दी ही नुकलियर वेपन तयार कर लेंगे पर किसी पर हमला करने के लिए नहीं बल्कि शांती बनाये रखने के लिए और ये बोलते ही वो हसने लग जाता है इसके बाद अलादिन अपने नुकलियर रिसर्च सेंटर में जाता है और वहाँ पर वो अपने चाचा तामीर से मिलता है फिर वो दोनों अंदर जाते है और वहाँ अलादिन देखता है कि उसकी मिसाल बहुती छोटी बनी है अब ये याद आता है कि जब वो दो साल पहले यहाँ पर आया था तो उसने अपने साइंटिस नादाल को मरवा दिया था आप फिल्म वापस प्रेजेंट में आती है और एक साइंटिस अलादिन को बोलता है कि शायद आप ये बात बूल गए थे पर इस पर अलादिन हसते वे उसे बो निकलता है तब ही वह एक आदमी आकर उसे गोली मार देता है पर बाद में हमें पता चलता है कि ये आदमी अलादिन नहीं बलकि उसका डूब्लीकेट था दरसल अलादिन हमेशा ही अपने साथ एक डूब्लीकेट रखता है ताकि जब भी उस पर हमला हो तो हमेशा उसका ड करते हैं और उसे बोलते हैं कि अलादिन इस बार भी बच गया और अब हमें उसके जैसे दिखने वाले किसी और को डूढ़ना होगा जो हमारा काम कर सके अब यह देखकर हम यूवर्स को पता चल जाता है कि अलादिन को उसके चाचा तामीर ही मरवाना चाहते हैं ताकि वाडि वो डेक्टरिस मेगन फोक्स के साथ पलंग तोड़ रहा होता है और पलंग तोड़ने के बाद वो उसके साथ एक फोटो किचवाता है और वो उस फोटो को अपनी दिवार पर चिपका देता है उसी दिवार पर हम और भी कई सरी लड़कियों की फोटोस देखते हैं जिनके साथ अलादिन अब तक पलंग तोड़ चुका है फिर अगले दिन जब अलादिन वीडियो गेम खिल रहा होता है तब ही वहाँ पर उसके चाचा तामीर आते हैं और उसे बोलते हैं कि तुम्हें अमेरिका जाकर अपने परमाणों हत्यार बनाने के बारे में उन्हें सफाई द लगाते हैं दरसल अमेरिका के लोग चाते थे कि वाडिया में डेमोग्रैसी हो और कोई भी बेवकूफ और पागल राजा उन पर अत्याचारना करें इसके बद अलादिन अपने सिक्योरिटी हेड से मिलता है जिसका नम क्लेटोन होता है और वो अलादिन को बिल्कुल भी राजा कुडाने लगता है जिससे गुसा होंकर क्लेटोन उसकी दाड़ी कारदेता है फिर वो उसकी दाड़ी को जला देता है जहां पर नसम Gund देना था गए gefशंद भाशंद된, के साथ वहां पर भाशन देने के लिए जा रहा है और अब अलादिन ये सब देखकर समझ जाता है कि ये सारा खेल उसके चाचा तामीर का है अब अलादिन को बहुत ज़दा गुसा आ जाता है और वो रेलिंग तोड़ कर अंदर जाने की कोशिश करता है पर तभी सिक्यूरट कि क्या तुम मेरी दुकान पर काम करोगे पर इस पर अलादिन उसे बोलता है कि मैं चूतियों के साथ काम नहीं करता और ये बोलकर वो वहां से चला जाता है अब अलादिन सड़कों पर बटक रहा होता है और तभी वहां उसे नदाल दिखता है जिसे उसने कई सालों पहले मरवा दिया था अलादिन नदाल को जिंदा देखकर हैरान हो जाता है और वो उसके पीछा करने लगता है पीछा करते वे अलादिन एक बार में पहुंच जाता है जहां पर सिरिफ वही लोग आते थे जो अलादिन से नफरत करते थे तभी वहां पर काम करने वाला एक आदम से मारने की कोशिश करतें वो टपकाने ही वाले होते हैं ए मेरा जाता है कि यह मेरा कजन है दरसल यहां पर नदाल ने आलादिन को पहचाल लिया था इसके बद नदाल उसoda कि तुम यहां पर क्या कर रहे हो तो आलादिन उसे Bठता होटल के पास जाते हैं जहां पर अलादिन का हम शकल रहता है तभी वह पर अलादिन जोई को देखता है और उससे छुपने लगता है फिर नदाल उसे पूछता है कि तुम ऐसे क्यों कर रहे हो तो अलादिन उसे बताता है कि मुझे वो लड़की बिल्कुल भी पसंद नहीं ह है जिसपर नदाल उसे बोलता है कि अगर तुम इस लड़की को जानते हो तो उसकी मदद से हम इस होटल में आसानी से पहुंच सकते हैं अब अलादिन ना चाते हुए भी जोई की शौप में काम करने लगता है पर वहाँ पर वो डंग से काम करने की बज़ए सबी चीज़ो को बिगाड़ देता है फिर अलादिन को नदाल का कोल आता है और वह उसे बताते हैं कि मैंने सारा फ्लैन बना लिया है हम कैंटीन के सामान के बहाने से उस होटल में जाएंगे और वहाम पंड़म का पुरा नक्षा ही बदल देता है फिर एक दिन शौप में एक ऑरत को लेबर बेन होने लगता है और उस समय इतना वक्त नहीं था कि उसे हॉस्पिटल ले जाये जा सके अब अलादिन को पता नहीं होता कि डिलिवरी कैसे करवाई जाती है पर फिर भी वो उस ओरत की सक्सेस्फुल डिलिवरी करवा देता है अब यह देखकर जोई भी अलादिन से इंप्रेस हो जाती है और उसे उससे प्यार हो जाता है फिर जोई अलादिन को बोलती है कि वो उपनी पूरी जिंदिगी उसके साथ बिताना चाती है पर इससे पहले अलादिन उसे बोलता है कि मैं तुमें कुछ बताना चाता हूं और फिर वो जोई को अपनी सच्चा ही ब अब ये सब देखकर अलादिन को लगता है कि शायद उसे कोई भी पसंद नहीं करता इसलिए वो डिसाइट करता है कि वो अपनी जान दे देगा फिर वो एक पूल से कूत कर अपनी जन्ग देने ही वाला होता है कि तब ही वह पर नदाल आ जाता है और उसे समझाने लगता है अब अलादिन भी नदाल की बात को मान जाता है और वो अपने मरने का प्लैन कैंसिर कर देता है। अपना मन बदल देता है और वो एलान करता है कि वाडिया में अब डिक्टेटर्शिप नहीं होगी बल्कि वहाँ पर सिर्फ डेमोक्रासी होगी। और कुछ इसी तरह से यह फिल्म यहीं खत्म हो जाती है। प्लैन से हुआ होगी। झाल यहाँ उल्म यहाँ प्लैन करो जात्म होगी।